हेलो दोस्तों, welcome back to my channel exam store. दोस्तों आज हम लोग यूनिवर्सिटी एग्जाम से रिलेटेड जो बीएड और एमएड का एग्ज़ाम हो रहा है उसके बारे में बात करने वाले हैं। Chhatrapati Shahu ji Maharaj university BEd MEd exam update. पाँच मिनट पहले प्रवेश मिला और दस मिनट बाद पेपर। बीएड एमएड परीक्षा दो घंटे में हल करने थे पाँच विस्तृत प्रश्न, आते सवालों का जवाब भी नहीं लिख पाए। तीन घंटे से घटाकर दो घंटे का कर दिया गया पेपर। तो ये देखिए छात्रों के साथ बहुत ही यहाँ पे जाती की जा रही है कि पेपर जो है उनको पूरा लिखने का समय पर्याप्त नहीं दिया जा रहा है। बीएड एमएड परीक्षा दो घंटे में हल करने थे पाँच विस्तृत प्रश्न, आते सवालों का भी जवाब नहीं लिख पाए हैं। तो चलिए इसके बारे में पूरा विस्तार से जान लेते हैं। गाइज अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। वीडियो स्टार्ट करते हैं, let start it. दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आज की खबर जो है उड़ती हुई खबर है, ये जो है अमर उजाला से मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप देखिए बीएड और एमएड की सेमेस्टर परीक्षाओं में समय कम होने की वजह से कई छात्र पेपर पूरा नहीं कर पाए हैं। कहीं पेपर देरी से शुरू हुआ तो कहीं कॉलेज में छात्रों को प्रवेश ही देरी से मिला। छात्रों को पेपर हल करने के लिए 120 मिनट मिलने थे, लेकिन देरी की वजह से किसी छात्र को 110 तो किसी को 105 मिनट का ही समय मिला। पेपर देकर निकले अधिकतर छात्रों ने समय सीमा कम करने के फैसले को गलत ठहराया। बीएड और एमएड की सेमेस्टर परीक्षाएं सोमवार से शुरू हुई हैं। एमएड का पेपर सुबह 9 से 11 बजे और बीएड का दोपहर 12 से 2 बजे की पाली में था। पहले दिन परीक्षा को लेकर न तो छात्र तैयार थे और न ही कॉलेज। यही वजह रही कि पेपर के दौरान छात्रों को प्रवेश देने में देरी हुई और छात्र परीक्षा का प्रबंधन नहीं कर पाए। इस बार विश्वविद्यालय ने नए नियम के तहत समयावधि को घटाकर तीन में से दो घंटे कर दिया था। उसके सापेक्ष कुछ प्रश्न भी कम किए, लेकिन छात्रों का कहना है कि पाँच विस्तृत प्रश्नों को दो घंटे में लिखना काफ़ी मुश्किल है। उत्तर प्रदेश स्ववित्त पोषित महाविद्यालय एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा कि समयावधि कम करने से प्रश्नों की संख्या भी कम हुई है। छात्रों को समय प्रबंध सीखना होगा, देरी से पेपर देना गलत है। ठीक है, आगे यहाँ पे देख सकते हैं दो केस भी देखने को आपको मिल सकता है। तो पहला है एमएड की परीक्षा लेने ए एन डी कॉलेज पहुंची छात्रा शिल्पी ने बताया, सुबह नौ बजे से पेपर था लेकिन आठ पचपन तक किसी को प्रवेश नहीं दिया गया। नौ दस पर पेपर वितरण शुरू हुआ, पेपर देरी से दिया गया लेकिन अतिरिक्त समय नहीं मिला। दो घंटे में पांच दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर देना था। पेपर इतना लंबा और समय कम था जिस वजह से आता हुआ पेपर भी पूरा नहीं कर पाई। बीएड की परीक्षा, अब केस नंबर दो देखिए।
बीएड की परीक्षा दोपहर 12 बजे से दो बजे तक थी। अरमापुर डिग्री कॉलेज परीक्षा देने पहुंची छात्रा का, काजल का कहना है कि प्रवेश तो एक घंटे पहले से ही शुरू कर दिया था, पर पेपर बारह पाँच पर मिला। समय सीमा को कम करने से तीन में से दो घंटे कर दिया, लेकिन यह पर्याप्त नहीं था। प्रश्न काफ़ी विस्तृत थे, पेपर सरल होने के बावजूद छूट गया। तो सबको यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग गाइस कि दिक्कत जो है टाइम से है, क्योंकि समय जो है बहुत ही कम मिल रहा है। पांच प्रश्नों को हल करने के लिए जो समय दो घंटा दिया जा रहा है उसमें भी ये लोग 110 मिनट ही आपको दे रहे हैं। इस वजह से छात्र काफ़ी परेशान है, जो कि मैंने आपको बताया बीएड और एमएड दोनों में। ठीक है, तो मिलते हैं फिर ऐसे ही कॉलेज और न्यूज़ से रिलेटेड कोई भी अपडेट होता है तो आपको मैं बताता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, और सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।